दोस्तों, आज हम बात करेंगे Indian army के बारे में। चलिए शुरू करते हैं ten fact about Indian army. भारतीय सेना दुनिया की सबसे ऊँची रणभूमि सियाचिन ग्लेशियर को नियंत्रित करती है, जिसकी ऊंचाई समुद्र तल से 5000 मीटर है। नेक्स्ट है, कई लोकप्रिय हस्तियों को सशस्त्र बलों की मानद रैंक से सम्मानित किया जाता है। सचिन तेंदुलकर जो कि महान क्रिकेटर हैं, इन्हें गॉड ऑफ क्रिकेट भी कहा जाता है, को भारतीय वायुसेना द्वारा कप्तान की रैंक से सम्मानित किया गया है। और एम एस धोनी जो कि बहुत अच्छे क्रिकेटर है, को भारतीय सेना द्वारा लेफ्टिनेंट की पदवी से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने भारत के सबसे ऊँचे पुल का भी निर्माण किया है। यह लद्दाख वैली में द्रास और सुरु नदियों के बीच बना हुआ है। इस पुल का निर्माण भारतीय सेना द्वारा अगस्त 1982 में किया गया था। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना का तजाकिस्तान में आउट स्टेशन है। नेक्स्ट है, भारतीय और भारत और पाकिस्तान के बीच हुई लोंगेवाले की लड़ाई में सिर्फ दो भारतीय सेना के जवान ही शहीद हुए थे। इस लड़ाई पर मशहूर बॉलीवुड फिल्म बॉर्डर बनी है, जो कि मेरी फेवरेट है। लोंगेवाले की लड़ाई भारत और पाकिस्तान के बीच दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। इस लड़ाई में 120 Indian army के जवानों ने 2000 पाकिस्तानी सेना के जवानों को घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया था। सबसे रोचक तथ्य यह है कि यह लड़ाई, इस लड़ाई में Indian army के पास सिर्फ एक जीप थी जिस पर एम फोर्टी राइफल लगी थी और दूसरी तरफ पाकिस्तानी सेना 2000 की तादाद में टैंकों से लैस होती है। Salute to Indian army. Next है, सैन्य इंजीनियरिंग सेवा एमईएस भारत में सबसे बड़ी निर्माण एजेंसियों में से एक है। एमईएस और सड़क सीमा सड़क संगठन बीआरओ पर भारत की बेहद शानदार सड़कों के निर्माण और रखरखाव की जिम्मेदारी है। खरदुंगला जो दुनिया, जो पूरी दुनिया में सबसे ऊँची सड़क है और चुंबकीय पहाड़ी जैसी सड़क के रखरखाव की जिम्मेदारी एमईएस पर आती है। नेक्स्ट है, भारतीय सेना के पास घुड़सवार सेना की रेजिमेंट भी है। ऐसी रेजिमेंट दुनिया में सिर्फ तीन ही है। नेक्स्ट है, केरल की एझिमाला नौसेना अकेडमी पूरे एशिया में सबसे बड़ी अकेडमी है। नेक्स्ट है, भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ युद्ध उस समय ख़त्म हो गया था जब पाकिस्तानी सेना के तिरानवे हज़ार जवानों ने Indian army के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। दूसरे विश्व युद्ध के बाद यह सबसे बड़ा आत्मसमर्पण था जो पाकिस्तानी सेना ने किया था। नेक्स्ट है, Indian army द्वारा चलाया गया ऑपरेशन राहत 2013 में चलाया गया था। यह अब तक सबसे बड़ा लोगों को बचाने वाला मिशन था। ऑपरेशन राहत मिशन को भारतीय वायुसेना द्वारा चलाया गया था। इस मिशन का मुख्य लक्ष्य 2013 में उत्तराखंड में आई बाढ़ से प्रभावित लोगों को बचाना था। ऑपरेशन राहत के पहले चरण में 17 जून 2013 को 20,000 लोगों को बाढ़ के क्षेत्र से सुरक्षित निकाला, निकाल लिया गया था, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। तो चलिए यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।